टो दोस्तों जब भी इन्फिनि्स का कोई नया फोन की बात आता है तो मैं बहुत जदा एक्साइडेर हो जाता हूं क्यूंकि सटे में कोई अच्छा हैं समें मिलने माला रहता है क्यूंकि हमेसा सब्स perform यहतर प्रोवाइड कराता है कुछ डिं पहले मैंने साइक नया डिजाइन में ध्यान देता है इस बार फीचेस में भी ध्यान दिया है और खास करके गेमिंग यूजर के लिए भाई यह फोन काफी अच्छा होने वाला है तो गाइस कौन सा यह मोबाइल कैसा लुको डिजाइन कौन सा फीचेस और किस प्राइसेंच में फोन लॉंच हो रहा मैंने एक बोक्स भी दिखाया था जो कि उसका फेक्टरी से निकल काया था मेड इन इंडिया का ब्रांडिंग आपको देखने को मिला था उस बोक्स में बट आज जिस फोन के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ जब मैं इस फोन का फीचेस देखा तो मैं खुद सबसे बहुत करते हैं मोबैल का लुको अर्ड दिजाइन के बारे में इस से पहले जो लिक्स निकल कट करा था कुछ उसी तरह का पेटर्न जो है बेक साइड में देखने को मिल जाएगा दो या फिर 3 कलर में आपको देखने को मिल रहा है तो बेकपनिल अगर आप नोटिस करेंगे तो भाई इन्फिनिक्स हमेशा कुछ नया करने का ट्राइ करता है इस बार भी आपको नया डिजाइन जो है इन्फिनिक्स की तरफ से देखने को मिलेगा और खास करके भाई इसमें फीचर्स चलिए one by one जानते हैं सबसे पहले हाइलाइट फीचर्स के बात करते हैं इस फोन में आपको जो गेमिंग प्रोसर मिलेगा ओ है मिडिया टेक लिए जी एटी फाइब का प्रोसर जो कि इससे पहले हम लोग देख चुके है जो की बेस्ट गेमिंग प्रोसर है दसजार के अंदर और इसमें आप काफ़ी अच्छा गेम खेल सकते हैं हेंग लेगिंग या फिर हीटिंग प्रोब्लेम नहीं होने वाला है तो गेमिंग एक्सपरेंस आप इस फोन में बहुत अच्छा उठा सकते हैं प्रोसर इस मुगाल में देखने को मिल जाएगा अब नेक्स्ट फीचर की बात करते हैं हाइलाइट फीचर से इस फोन का डिस्प्ले इस फोन में आपको 6.82 इंच का डिस्प्ले मिलेगा मतलब 7 इंच का आपको डिस्प्ले मिलने वाला है लगभग जो की बहुत बड़ा डिस्प्ले होता है बट यह जो डिस्प्ले है है कि इसमें आपको 90 हर्ट का रिफ्रेस रेट देखनों को मिल जाएगा जो कि एक प्लास पॉइंट है हाइलाइट फीचर की बात करते हैं तो देखिए इस मोबाइल में बैटरी एक हाइलाइट फीचर से क्योंकि मोबाइल में आपको 6000 मिलेंपेर का बैटरी मिलेगा जो की बहुत बड़ा पावर बैटरी हम लोग कह सकते हैं जिसमें आप बहुत हीजी से दो दिन तक यूच कर पाएंगे और साथ में आपको 10 वाट का चार्जर देखने को मिल जाएगा इसकर दोस्तों यहां पर फीचर का नहीं होता है और एक हाइलाइट फीचर निकल का आता है जो है इसे मोबयल का कैमरा जिसमें फैमटारी लेंस 48 वेक tv की बात करते हैं तो इस मोबल में आपको 8 मेगाफिसल का सेलफी कैमरा मिल जाएगा और फ्रोंट में और बेक साइड में दोनों ही आपको यह एलेडी फ्लास लाइट देखने को मिल जाएगा इसका रही रियम और इंटल ने स्टोएज की बात करते हैं 4Gb 14GB 64GB और 4GB 163GB 6GB 163GB ऐसे चार वराइंट आ सकता है ऐसे सुनने में आ रहा है बागी इस मूबाल में आपको Android 11 का सपोर्ण जाएगा out of साइड में further सैंसर आपको देखने कोुं मिल जाएगा और मोबाल में जितना सारा सैंसर दिया सारे सेंसर देखने को मिल जाएगा तो इसका नाम है इंफिनिक्स हो टेन एस और इस पॉन को अभी इंद्योनिसिया में लॉंच कर रहा है मुझे लगता है इंडिया पर री ब्राइंड करके आ सकता है देखते हैं किस प्राइस करता है मेरे ख्याल से 8-9000 के आसपास प्राइस